जैहिंद प्यारे सातियों कैसे हो आप सब बिलकुल मस्तो होंगे यूविक्टर क्लासेज यूटूब चैनल पर आप सभी का भूत भूत स्वागत है आज का ये वीडियो उन सभी कंडिडेटों के लिए भूत जादा महत्पूर्ण होने वाला है जो कंडिडेट जून दो हज 2024 में जो ग्रोपी सब्जेक्ट से पहले परियास में जेरप क्वालिफाई करना चाहते हैं जिन कंडिडेटों ने अभी पीजी में एडमिसन लिया है और उनका टार्गेट है कि भाई पहली बार हम जून दो हजार चोबिस में यूजी सिनेट का एक्जाम देंगे और हम पह जब के माक्स के साथ जेरप क्वालिफाई हो जाए मतलब पीजी के साथ ही हमारा जेरप क्वालिफाई हो जाए भाई मेरा नाम अजया सर्मा है जो ग्रोपी से मेरा लगातार तीन बार जेरप क्वालिफाई है और ये मेरे तीनों की तीनों बार का जेरप के सर्टिपिकेट सब्सक्राइब तो नालब क्यों, टेफे माई मैं घर उणाध मरे तो के साथ रहा हुआ है. जब मैं PG कर रहा था उसी दोरार मेरा दो बार जरब क्वालिफाई हो गए था तो आज मैं आपके साथ यहाँ पर बहुत ही महत्पूर्ण कुछ ऐसे टिप्स सेयर करने वाला हूँ यदि उनको फोलो करते हो आप तो आप भी PG के साथ ही पहले परियास पर जरब क्वालिफाई कर पाओगे पिछले तीन साल से मैं इसी प्लेटफोर्म पर नेट के फर्स्ट पेपर और जोग्रोफी की तैयरी किरवारों दिसंबर 2023 के लिए जो एक्जाम हुआ था हूँ उसके लिए हमने यहाँ पर जोग्रोफी का और नेट के फर्स्ट पेपर का गारेंटी बैच चलाया था तो उसका रिजन्ट कुछ इस तरीके से प्यारे सात्यों हमारे इस बैच से टोटल 41 कंडिलियोटों का जैरप क्वालिफाई हुआ था और यादि मैं हाई एस्ट स्कोर की बात करूँ तो हमारे बैच में हाईस्ट स्कोर था जोग्रोफी में 160 नंबर का वो भी 3 कंडिलियोटों के और वो भी 200 में से जोग्रोपी का पेपर 200 नंबर का होता है उसमें हाइस्ट स्कोर हमारे बैच में 160 नंबर का था और वो भी टोटल 3 कंडिडेट है मयंक है सुमित और मुनिस है हमारे इस गारेंटी बैच में टोटल 22 ऐसे कंडिडेट हैं जिनके जोग्रोपी में 75% प्लस का स्कोर था मतलब उनके जोग्रोपी में 75% से ज़्यादा क्योशन ठीक कुए थे पिछले 3 साल में इस प्लेटफोर्म से 160 प्लस कंडिडेटों का जेरप क्वालिफाई हो चुक है और 830 प्लस कंडिडेटों का नेट क्वालिफाई हो चुक है तो आपको इतना तो confidence आई ही गया होगा कि यहां पर सब कुछ बहुती बहतरीन तरीके स्करवाया जाता होगा जिसकी वज़े से यहां पर इतना स्यांदार वाला result रहता है जून दो हजार चोबिस में जेरप क्वालिफाई करना जून दो हजार चोबिस में पहले परियास में जेरप क्वालिफाई करने के लिए हमने एक गारंटी बैच सुरू किया है और इस guarantee badge का target है कि हमें हर हाल में जून दो हजार चोबिस में पहले परियास में बहुती गजब की marks के साथ जयर अरप qualify करना है 80% plus के score के साथ हमें जयर अरप qualify करना है भाई net qualify करने से कोई benefit नहीं है इसलिए net का कभी target मतलो target लो कि हमें पहले परियास में हर हाल में जून दो हजार चोबिस में जयर अरप qualify करना है भाई जयर अरप सेट होना चाहिए आपके दिमाग में सोते टाइम भी जयर अरप के सपने आने चाहिए दिन में भी आपके वल जयर अरप के बारे में सोचो पढ़ाई भी आप जयर अरप के according करो तब मज़ा आएगा तो अब हम इस detail से discuss करने वाले हैं कि इस guarantee batch में हम आपको किस तरीके से क्या content provide करवाएंगे ताकि आपका पहले परियास में जयर अरप qualify हो जाए और ये जो guarantee batch है आपको जयर अरप qualify करवाने में already fix हो चुकी है हमारे पास totally cool बिलाकर 140 दिन का समय बचा हुआ है तो हमें जो भी तयारी करनी है वो केवल 140 दिन में करनी है ताकि पहले परियास में जयर अरप qualify हो जाए और पहला attempt दे रहे हम भी हमारी PG चल रही है तो बिल्कुल जयद सी बात है जोग्रोफी हमारी बिल्कुल भी तयार नहीं होगी जोग्रोफी को हम बिल्कुल जीरों से सुरू करेंगी तो हम step by step सबी को समझते हैं ताकि हम जयर अरप तक पहुंच सके भाई 80% plus के score के साथ जयर अरप qualify करने के लिए हम इस गारंटी बात में चार वेरी वेरी इंपोर्टेंट टिप्स हैं उनके उपर बहुत ही स्पेशली तरीके से फोकस रखते हैं पहला paper pattern भाई paper pattern के बारे आपको बहुत जरूरी है पता होना कि कौन सी इनिट से कितने के उसनातर किस तरीके से आते हैं पेपर लेवल के बारे आपको पता होना चाहिए कि पेपर किस लेवल का आ रहा है कॉन्टेंट जिसके साथ आप मेहनत कर दो आप क्या पढ़ोगे किस तरीके से पढ़ोगे और इसके अलावा स्यांदार वाली रन नीती जो कि आपको मातर 140 दिन में पहले परियास में यदि हम फिला की पेपर पैटन की बात करें तो वो बिल्कुल बदल जुका है यूजी सी नेट का जो गरूपी का जो पेपर पैटन और जो पेपर लेवल है वो हर बार बदलता जा रहा है पेपर पैटन को बहुत गजब तरीके से समझने के लिए पहले परियास में जरब क्वालिफाई करने के लिए हमने क्या किया जो गरूपी के कम्पलीट सलेबस को टोटल 21 इनोटों में डिवाइड कर लिया है यूजी सी ने 10 इनोटों में डिवाइड कर लिया इन 21 इनोटों को अब ने 2 सेसन में डिवाइड कर लिया ताकि हम बहुती आसानी से जरब तक पहुंच सके हमने एक सेसन A बनाए दूसरा सेसन B बनाए सेसन B में हमने केवल 4 इनोटों को सामिल किये सबसे ज़्यादा interesting unit होती हैं लेकिन इन युनिटों से इन चार युनिटों से फिलाल भी केवल 25 क्योशन आते हैं और इन 25 क्योशनों के बेश पर आप जरब तो बहुत दूर की बात है आप minimum passing marks का criteria भी qualify नहीं कर पाऊगे दूर्से साइड हम बात करें session A के बारे में बाई लोगों session A में हमने total 17 unit को सामिल किया economic geography, agriculture, industrial, transport, trade, regional planning, population, social culture, settlement, political, thought, e-v-s, kato, geotech, statical, world geography, current affairs इस तरीके से totally 17 unit को हमने सामिल किया session A में जहां से 65 क्योशन आते हैं आप किसी भी other platform से तयारी करोगी या किसी भी other platform से notes वगरा लोगी या किसी candidate से discuss करोगी जिन्होंने 2019 से पहले जरफ qualify किया वो आपको केवल session B की चार unit के बारे में कहेंगे कि भाई जियो morphology इस किताब से पढ़ लो, oceanography यहां से पढ़ लो, climateology यहां से पढ़ लो, इंडिया जोगरूपी पढ़ लो, जरफ हो जाएगा भाई 2019 से पहले इन चार unit से लगबग 65-75 क्यों सनाते थे 65-70% paper इन चार unit से आता था आजकल यहां से केवल 25% paper आ रहा है बाकी का जो 65% paper है ना, वो मेरे पहरे साथियो session A की इन 17 unit से आ रहा है तो यदि हमें जैरफ चाहिए, पहले परियास में चाहिए, 140 दिन के तयारी से चाहिए तो सबसे ज़्यादा जरूरी है कि हमें इन 17 unit को बिल्कुल अच्छे तरीके से बिल्कुल डिटेल से, बिल्कुल डीपली तरीके से तयार करना होगा और जब आपकी session A की 17 unit अच्छे तरीके से तयार होगई, तो आप पूरी बीट से आगे निकल चुके हो क्योंकि जितने भी candidate जैरफ का exam देते हैं जो ग्रूपी से, उन में से 95% से ज़्यादा ऐसे candidate होते हैं जिरो session A की unit पर बिल्कुल focus नहीं करते हैं, वो session B की हर एक unit पर, हर एक topic पर बहुत गजब तरीके से focus करते हैं और उनी की वज़े से उनका जैरफ नहीं होता, भाई, जैरफ के अबल उनका होता है, जो session A की 17 की 17 unit पर जबर्दस तरीके से focus करते हैं ठीक है, तो total paper pattern का है, फिलाल का, session A की 17 unit से 65 की उसना रहें, session B की 4 unit से 25 की उसना रहें, session C में 2 RC आते हैं, 55 की उसनों के, तो total 10 RC आ रहें तो यदि आपने session A की 17 unit को और session C, इसको अच्छे तरीके से तयार कर लिया है, आपका ज़रफ को रोक ही नहीं सकता आपको ज़रफ तक पहुंचने के लिए केवल session A को गचब तरीके से तयार करना है, ठीक है, क्योंकि session B को तयार करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती, यह हमारा सबसे इंट्रेस्टिंग टॉपिक है, जोग्रोफी में सबसे ज़्यादा इंट्रेस्ट में जियो मॉर्फोलोजी में, इंडिया जोग्रोफी में आता है, जिसको लेकर बहुत ज़्यादा टेंसर नहीं रहती, ठीक है, तो जैरफ के लिए ज़्यादा ज़रूरी है, session A की 17 unit को ड प्रेक्टिक्स करना, पेपर के लेवल की बात की जाए, तो प्यारे सातियों, आजकल कॉंसेप्ट पर भी पेपर आता है, डीपली भी पेपर आता है, और क्रेट बेस पर भी आ जाता है, तो हमें overall हर एक तरीके से तयारी करना है, मतलब हमें हर एक कॉंसेप्ट को भी क्लिय करने डीपली तरीकिस पढ़ना है क्रेंट बेस पर भी पढ़ना है चाई पेपर कैसा भी बने किसी भी तरीके से बने हमारे कोई दिक्कत ना आए श्यांदार रहने इस गारेंटी बैच में हमारी क्या रहने रहने वाली है भाई लोगों हम सबसे पहले सैसन एकी सत्रा युनि को बिलकुल डिटेंगीं है तो टोटलि को लिलाकर हम 21 यूट के से त्यार करेंगी और फिर हम आरसे की बहुत शान्बार तरीके ब्राक्दिक्स करेंगि है वह आप का 80% का इसको कोई नहीं रोक सकता या आपने इस तरीके से तैयार कर ली मतलब आपने सबसे पहले सैसन ए को तयार किया उसके बाद आपने session B को तयार किया और इस guarantee वे हम सबसे पहले सेटाल हिंचाóर को तयार के रहेंगे उसके बाद session B कि चार युनिटों को तजिएर किरें इस तरीके से मैं कि कि 25 वाइस Topic वाइस तरीके से ट्यार करेंगे एक बिंचियार करेंगے सैल interprets का सब एक भी फोड़ने उसके बाद में हम डिसकर्स करता है कॉए अने वाले में बैर लोगों जहांसे किरुस्वां आनी वाले हैं जिसके साथ आप भेनत करने वाले हो यह सबसे महत्पूं होता है कॉणेन्ट हम यहां पर इस गारेंटी बैच में क्या करना है प्यारे सातियों, तोटल 14 ऐसे प्लेटफोर्म है, जिनके माध्यम से आप जोग्रोपी सब्जेक्ट के जैरफ के लिए तयारी कर सकते हो, जिसमें कुछ टीचर्स हैं, जैसे स्री राम खांगर सरो हो गई, अभी सिख जा सरो हो गई, सितान सु सरो हो गई, बीबी सरो हो गई, बच्चन सरो हो गई, दिवाकर सरो हो गई, और सूरत सरो हो गई, तीक है, इसके लावा नोट्स प्रोवाइड करवाने वाले इंस्टूट जैसे नोट्स हो गई, टोपर्स नोट्स के नोट्स हो गई, ओथेंटिक किताब यूनिट वाइस तरीके से, हमने टोटल 30 तोरीन कॉंटेंट तयार कर ले हैं, तो आपको इतना तो आइडिया आई ही गया होगा कि हमारा जो यहां का कॉंटेंट ना, वो सबसे बेस्ट होने वाला है, और सबथू के कॉंटेंट का सार होने वाला है, ओल्वर्s यह जो 14 पलेट फपोर्म है, इनके कॉंटेंट का न करके बहुत ही गजब का स्कोर करना है तार्गेट हमारा 80% पिलस का है यहाँ पर जो भी content बिलेगा बिल्कुल paper level paper pattern के coding बिलेगा पर टेक तोपिक का बहुत ही गहन तरीके से बहुत ही विस्तित तरीके सर बहुत ही सटिक तरीके सम्वियाँ पर अध्यन करने बहुत है बहुत है बहुत है बहुत है तो जिन का जो ग्रोप भी बिल्कुल जिन्होंने राजा सीरीज या नोट्स वैसे ही भरबर के जिन्होंने पीजी पास कर ली यूजी पास कर ली लेकिन अब वो जयरब चाते हैं उनके लिए बहुत बैट पुन बैच होने वाला है क्योंकि यहां पर हम जो ग्रोपी को बिल्कुल जीरो से बढ़ेंगे एक भी किताब नहीं खरीद नहीं पड़ेगी बैच लेने के बाद में आपको रेगुलर लाइफ किलास मिलेगी बाद में वही किलास आपको रिकूडेट बिलेगी कभी भी कितनी बार भी देख सकते हो हर किलास का पीडियाप मिलेगा संडे टू संडे टेस्ट होंगे प्रक्टिक स्क्यूशन मिलेंगे करंट अफेर मिलेगा यह मेरे कॉंटेक्ट नमबर सेवन एट नाइन वन थ्री फाइफ जिरो फोर सेओं जिरो बैच लेना चाहते हो तो इ जड़ी आप यह बैच लेना चाहते हो तो बिना देरी की है तुरंत अब भी फॉन उठाओ और यह मेरे कॉंटेक्ट नमबर है 7891350470 इन पर फॉन मिलाओ या वोट्सप पर मैसेज करो बैच के रिगार्डिंग सभी डाउट्स को किलियर करो और तुरंत बैच जोइन करो भूद भूद धन्यवाद आप सबी को देखने के लिए ठैंक्स बाइ मेरे प्यारे साथ क्यों